फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर कुछ भी बकवास कर दो और कुछ भी बोल दो और कह दो कि भाई हमें तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हम कुछ भी कर सकते हैं, हम तुम्हारी इज्जत की धज्जियाँ उड़ा सकते हैं, तुम्हें कातिल बता सकते हैं, तुम्हारे कैरेक्टर को ख़राब कर सकते हैं, लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हम कुछ भी कर सकते हैं। जेठानी जी का आज फिर एक जो है तड़कता भड़कता हुआ जो एक वीडियो है, वीडियो में मैं ये पूछना चाहती हूँ जेठानी जी, आप कमेंट सेक्शन कहती है असामाजिक तत्व है कुछ, तो आपको मैं बता दूं मेरे पास भी कमेंट आपके लिए ये आता है कि हमने उसको सब्सक्राइब और उसकी वीडियो सिर्फ इसलिए देख रहे हैं कि भाई कब ये अपने कमेंट सेक्शन को ऑन करे और कब हम इसे सुनाएं। बहुत डर लगता है ना गालियों से, तो ऐसी हरकतें करते ही क्यों वो जो गालियाँ पड़े हैं, क्यों एक औरत के कैरेक्टर पे तुमने निशान लगाया। सबसे बड़ी बात वहाँ थी जो ये चिल्लाया जा रहा है कि मैंने तो इतनी सी बात कह दी, मैंने तो ये कह दिया, तुम पुलिस थाने चली गई। भाई तुमने उसे कहा कि दो दो पति को मार दिया है, उसने अपने पति को मार दिया है, मेरे पति को छीनना चाहती है, तुमने उसके कैरेक्टर पर उंगली उठा दी, उसके अस्तित्व पर उंगली उठा दी, तो क्या तुम्हें पूजे वो? इतनी बड़ी तुम ब-, बैठी हो बन के बोलती हो मैंने ये किया है वो किया है। उसने सही बोला है, डॉक्टर तो तुम झोला छापी हो, क्योंकि तुम जो अपनी डिग्रियाँ ग-, गिना रही हो बैठ के और उसको डांसर बोल रही हो, भाई उसको अगर वो डांस भी करती है ना तो लोग उसको देखना पसंद करते हैं। तुम अगर यहाँ पे बैठ के अपने डेंटिस्ट पर ना दिखाओगे ना तो तुम्हें कोई देखना भी नहीं पसंद करेगा। तुम अगर Sapna को टारगेट ना बनाती ना तो तुम जिस ये द-, नौ दस हजार के सब्सक्राइबर तुम्हारे हुए हैं ना, ये तुम्हें पूछते भी ना। तुम सिर्फ Sapna को टारगेट कर रही हो और रोज नए नए इल्जाम लगा रही हो जिसको लोग सुनना चाहते हैं और कुछ लोगों को मज़ा आ रहा है इन चीज़ों में, इसलिए वो तुम्हें सब्सक्राइब करके बैठे हैं, जिससे कि उन्हें जल्दी जल्दी पता चले कि आखिर चल रहा क्या रहा है और तुम इस चीज़ का फ़ायदा उठा रही हो। मैडम ने Sapna के ससुर जी पर इल्ज़ाम लगाया कि मुझे गंदी लैंग्वेज बोली, तो एक बेटी के बाप को अगर तुम गंदा बोलोगे उसकी बेटी को तो वो क्या तुम्हें पूजेगा? हैं? शुक्र करो उन्होंने बैठ के बोला ही है। अगर हमारे माँ बाप होते ना तो तुम्हें वहीं पे आके कूटते पकड़ के, सच में बोल रही हूँ मैं। शुक्र करो कि उसने, उस इंसान ने फ़ोन पे बैठ के तुम्हें वीडियो बना के ही ये सब बातें बोली। जो तुमने बातें बोली ना तो पता ही नहीं क्या करते फिर, ठीक है। Sapna के डांसिंग पे इनको प्रॉब्लम है, व्लॉगिंग पे इनको प्रॉब्लम है, तो तुम क्यों कर रही हो? जब व्लॉगिंग इतना गंदा काम है, डांस करना इतना गंदा काम है, तो तुम व्लॉगिंग क्यों कर रही हो? तुम्हें भी यूट्यूब पर नहीं आना चाहिए था। तुम भी अपने आराम से कहती, कभी तो कहती मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तो सिर्फ अपनी बेटी को अपने हस्बैंड को दिखाना चाहती हूँ, ये है वो है, मैं तो अपने सास ससुर से इतना डरती हूँ। तो तुम्हारे सास ससुर अब तक तुम्हारे साथ में आके बोले क्यों नहीं? क्यों नहीं उन्होंने एक बार भी कहा नहीं Sapna गलत है कुछ भी, वो तो तुम्हारे साथ आके बैठना भी पसंद नहीं कर रहे हैं।
इसने इल्ज़ाम लगाया कि मेरे सास मतलब अपने भाई की प्रॉपर्टी तो छीन ली और अब मेरे सास की प्रॉपर्टी भी छीनने की कोशिश कर रहे थे। तो एक काम करो, आप अपने सास को बिठा के ये बातें बुलवा लो और अपने ससुर को बिठा के बुलवा लो, तो शायद लोग यकीन कर ले। और मुझे समझ में नहीं आता तो यार यूट्यूब है या कोर्ट है, क्या है ये? इनके यहाँ पे फैसले भी होते हैं, खुद ये जज बन जाता है, खुद ये वकील बन जाता है। अब वो जो नलका इनका साथ दे रही है इतना, वो औरत इसका साथ दे रही थी जिसने वीडियो बड़ी कूद के डाली थी, अब कहाँ चली गई वो? अब उसको दिखाई नहीं दे रहा कि ये क्या बोल रही है, पोक किए जा रही है, पोक किए जा रही है, पोक किए जा रही है। वो नहीं बोलना चाहती, वो अपने काम में लगी हुई है, लेकिन मैडम को इतनी चुल मची हुई है, मैडम के पास में कहने के लिए कुछ नहीं है। मैडम बस उठाया, सपना के पीछे पड़ जाओ, सपना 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 बन के रह जाएगी तुम्हारे लिए। और जिन चीज़ों के लिए तुम कूद रही हो ना, मेरे इतने सब्सक्राइबर हो गए, ये हो गया, वो हो गया, मैडम जी ये सिर्फ कुछ दिनों का, जब तक तुम ये बातें बोल रही हो ना, कुछ दिनों का खेल है। इसके बाद में तुम आज शर्त लगा लो, उसके बाद में कोई तुम्हें पूछेगा भी नहीं। जब तक तुम ये बोल रही हो तब तक ही पूछेगा और उसके बाद पूछना भी बंद कर देगा। कितना बोलोगी, कितना उल्टा सीधा बोलोगी किसी को? तुमने मेरी सास की वीडियो क्यों डाली, तुमने ये क्यों किया, तुमने मेरी फैमिली को सोशल मीडिया पे क्यों लाए? तो भैया तुम्हारी सास को तुमने भेजा ही क्यों था जब तुम्हें इतनी प्रॉब्लम थी? मना करते कि मत जाओ। तुम्हारी सास उसकी भी कुछ लगती है इसलिए वो वीडियो डाली गई है, लेकिन तुम्हारे खुद का फितूर है दिमाग का। और शायद शायद मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम शक्की मिजाज की औरत हो जिसको हर चीज़ पे शक रहता है, तो इसी वजह से शायद तुम्हारी डाइवोर्स वगैरह की बातें ना हो रही हो। जो तुम बोलते हो ना कि मुझे रीज़न नहीं पता, ये नहीं करा, तो अपने हस्बैंड पे तो तुमने यकीन करा ही नहीं, सपना पे तो क्या करोगी, तुमने तो अपने हस्बैंड पे यकीन नहीं किया। और सास को अगर उसमें ले आया तो सपना मुझे चिढ़ाना चाह रही है, सपना ने तो और भी बहुत से परिवार वालों को ला रखा है, तो क्या सपना सबके परिवार वालों को बैठ के चिढ़ा रही है? सपना की एज में और तुम्हारे हस्बैंड की एज में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, तुम्हारी सास ने खुद बोला। तो तुम्हें क्या लगता है, मतलब सपना को यही काम रह गया क्या कि पहली शादी, दूसरी शादी, तीसरी शादी? और अगर वो करना भी चाहेगी ना किसी से शादी, अगर वो पहले तो वो हमेशा बोलती है कि मेरा फ्यूचर मेरी बेटी के साथ में, अगर वो करना भी चाहेगा तो दुनिया में कोई उसको रोक नहीं सकता, लेकिन वो नहीं चाहती। इस वक्त भी सपना की हर चीज़ पे उंगली उठ रही है। कल सपना ने अपनी वीडियो में कल या परसों एक बात बोली जो कि बहुत चुभने वाली थी, जो उसने अपनी ननद को बोली थी कि अब मैं इस तरीके के कपड़े पहनने, अब मेरे लिए इसी तरीके के कपड़े बने हुए हैं, जो कि इतनी ज़्यादा पेनफुल थी ना, मेरी आंखों में आंसू हो गए। मैंने कहा क्या यार, इतनी छोटी सी बच्ची ये क्या सोच के बैठे कि इस तरीके के कपड़े। और सपना अगर ये वीडियो देख रही है ना, या उसके कोई जानने वाला ये वीडियो देख रहा है, तो भाई तुम्हें कोई कोई कुछ नहीं कहेगा अगर तुम किसी तरीके के कपड़े पहनना चाहो या कुछ भी है। इन लोगों की मत सुनो, ये तो अपने लिए कि हमें बोलने की आज़ादी है, हमें ये करने की आज़ादी है, कुछ भी बोलेंगे, कुछ भी बोलेंगे।
इन्होंने यही काम किया है और ये यही काम करेंगे। इन पे तो रिएक्शन भी ढंग से देना नहीं आता। ये बोलते हैं, लोग बोलते हैं रिएक्शन वाले इतने बुरे होते हैं, रिएक्शन वाले रिएक्शन वाले सही के साथ खड़े होते हैं, गलत को गलत बोलते हैं। लेकिन ये जो लोग होते हैं ना, जो किसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं, किसी के कैरेक्टर पर जाते हैं, किसी को कुछ बोलते हैं, किसी को कुछ बोलते हैं, इनकी तो औकात ही नहीं होती, तो किसी लायक ही नहीं होते। रिएक्शन वाले तो इनसे बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, बहुत ज़्यादा। कोई मैडम बोलती है मैं उसको थप्पड़ मार दूंगी, मैं इसको ये कर दूंगी, अगर मेरा नाम ले दिया तो ये कर दूंगी। तुम दुनिया में सबका नाम लो, सबको बदनाम करो, तुम कुछ भी करो, पर तुम सही। लेकिन अगर कोई दूसरा तुम्हारा नाम भी ले जाओ तो गलत, मैं हाँ इसका केस कर दूंगी, उसका केस कर दूंगी। भैया तुम लोगों ने ही सब कुछ रखा है, तुम ही। हाँ, मुझे तो ऐसा लगता है कि इन the future ये प्रधानमंत्री बनने वाला है, क्योंकि अभी तो ये है नहीं। अब इनको अपने दिमाग में ये जो सोचते हैं ना, उसको ही सच मान लेते हैं। तो इन्होंने भी ये सोचा हुआ है कि हम फ्यूचर में बहुत बड़े नेता बनेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे, तो इसलिए अब हम सबको दबाने की कोशिश कर ले। तो ऐसा नहीं है मैडम, कोई तुमसे दबने वाला नहीं है। और Sapna तो तुम्हें पूछ भी नहीं रही है बेटा, जितना तुम बोल रहे हो ना ये वो, उसे जितना बोलना था वो बोल चुकी, क्योंकि तुम उसके कैरेक्टर पर उस और तुमने उस पर कातिल होने का इंजाम लगाया, वो बोल चुकी। और तुम्हें जितनी वीडियो जहाँ शेयर करनी है कर दी तुमने, ट्विटर पे कर दी, इधर कर दी, उधर कर दी, इसके खिलाफ एक्शन लो, इसके खिलाफ। हुआ कुछ नहीं हुआ बेटा, नहीं हुआ, तो नहीं होने वाला है। और अगर होगा भी तो पुलिस जाके पूछेगी ना और बात करेगी, जब भी वो Sapna का ही साथ देगी, जैसे कि आज के टाइम में यूट्यूब पे लाखों करोड़ों लोग उसके साथ में खड़े हुए हैं और वो होंगे ही। अब तुम ही देख लो, तुम्हारे साथ कितने यूट्यूबर है और Sapna के साथ कितने यूट्यूबर है, कितने लोग Sapna के साथ में हैं, कितने लोग तुम्हारे साथ में हैं। और सच बताऊं, जिस दिन तुमने ये Sapna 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 अलग रटना बंद कर दिया ना, उस दिन ये जो तुम्हारा साथ भी दे रहे हैं ना, ये भी भाग जाएंगे लोग सच में। और खुश मत हो, खुश मत हो कि तुम्हारे व्यूज़ आ रहे हैं, तुम्हें क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है, क्योंकि मैडम तुम्हें आधे से ज़्यादा तो गालियाँ देने के लिए आता है। तुम्हारे यही काम है कि बोलो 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 और बस कमेंट सेक्शन ऑफ कर दो, जिससे कि कोई कुछ रिप्लाई ना दे पाए। तो वो होता है चित भी मेरी पट भी मेरी, लेकिन इंसान अंदर से तुम्हें भी पता है तुम गलत हो, ठीक है, इसलिए तुम्हारे कमेंट सेक्शन ऑफ हो रहे हैं। अगर तुम्हें ये पता होता ना कि तुम सही हो तो कभी तो तुम्हारे कमेंट सेक्शन ऑन होते।